Hi friends, आप लोगों को मेरे YouTube channel Tech of Tally and GST में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस video में बताएंगे कि आप tally data को अपने C A auditors या accountant को कैसे भेज सकते हैं। यदि आपको पता नहीं है कि tally data कैसे भेजा जाता है तो आज की इस video में बताएंगे कि आपको कैसे भेजना है tally data अपने C A को। तो आपको क्या करना है, अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में tally को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट कंपनी का ऑप्शन है, इस पे आपको इंटर करना है। इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है जिस भी कंपनी का आप डाटा सेंड करना चाहते हैं। यहाँ पे बहुत सारा कंपनी है, तो मैं एक कंपनी का सिलेक्ट कर लेता हूँ, आशा इलेक्ट्रिकल। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आशा इलेक्ट्रिकल है और यहाँ बीच में कॉस्ट में जो है two double zero six three ये कॉस्ट में नंबर है। और यहाँ पे आपको पाथ देख लेना है कि यह डाटा किस पाथ या लोकेशन पे सेव हो रहा है, तो उसे आपको और ये नंबर को भी याद रख लेना है कहाँ पे ये डाटा सेव हो रहा है। मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ जिस भी लोकेशन पे ये मेरा डाटा सेव हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे डाटा इंडिया के नाम से फोल्डर है, इसमें आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे यहाँ पे आप देख रहे हैं कि फोल्डर मैं ओपन कर लिया हूँ जहाँ पे लोकेशन सेव होता है। और यहाँ पे आपको हमको डाटा पे क्लिक करना है। डाटा पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पाँच डिजिट का मैंने नंबर बताया था जो कॉस्ट में था two double zero six three. तो यहाँ से मैं सर्च कर लेता हूँ, ढूंढता हूँ कहाँ पे है। Two double zero six three यहाँ पे है। तो यहाँ पे बहुत सारा डाटा है, तो यहाँ से मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, डेस्कटॉप पे एक फोल्डर बना लेना है। राइट क्लिक करके न्यू पे क्लिक करके फोल्डर पे, जिस नाम से आप फोल्डर बनाना चाहते हैं तो आप बना लीजिए। यहाँ पे मैं फोल्डर बना लिया हूँ। फोल्डर बनाने के बाद यहाँ पे आपको राइट यहाँ पे आपको डाटा को पेस्ट कर देना है। जो मैं डाटा को वहाँ से कॉपी किया था जिस लोकेशन से, मैं यहाँ पे एक फोल्डर बना के उसे पेस्ट कर दिया हूँ। और यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है इस डाटा पे, और राइट क्लिक करने के बाद इसे आपको जिप फोल्डर बना लेना है। ऐड टू एड जिप पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप दो टाइप का फोल्डर है, add zip format R A R और जिप। तो इसे मैं जिप फोल्डर बना के ओके पे क्लिक करता हूँ। ओके पे क्लिक करने के बाद थोड़ा हो गया, जिप फोल्डर मेरा बन गया है। इसे आपको क्या करना है, अपने सीए या auditors को, अकाउंटेंट्स को भेजना है। तो क्या करना है, आपको अपना मेल ओपन कर लेना है। मेल ओपन करने के बाद यहाँ पे कंपोज पे क्लिक करना है। कंपोज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जिसको आप डाटा सेंड करना चाहते हैं यहाँ से आप उसका मेल ले लिख दीजिए और यहाँ पे आपको सब्जेक्ट में जिस पार्टी का डाटा है वहाँ पे आप लिख दीजिए और यहाँ पे ईयर लिख दीजिए जिस भी ईयर का डाटा है। और यहाँ पे आपको नीचे आना है और यहाँ नीचे में आने के बाद अटैच फाइल पे क्लिक करना है। अटैच फाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप जिस लोकेशन पे आप अपने डाटा को सेव किए हैं उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। मैं डेस्कटॉप पे सिलेक्ट किया था और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये two double zero six three, इस पर आप क्लिक करिएगा तो ये सेव नहीं हो पाएगा। आप इसलिए आपको जिप फोल्डर वाले पे क्लिक करना है, जो कि मैं जिप बनाया हूँ। और यहाँ पे आपको ओपन पे क्लिक करना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इसे सेंड करना है और सेंड करने के बाद यहाँ पे आप अगर व्यू मैसेज देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं गया है कि नहीं डाटा। और यहाँ पे आप जैसे कि देख रहे हैं कि ये डाटा सेंड हो चुका है। तो आप इसी तरह से टैली का डाटा अपने सीए auditors या अकाउंटेंट्स को इसी तरह से आप सेंड कर सकते हैं।